नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। इस वाले video में हम लोग कंप्लीट strategy देखेंगे। बहुत दिनों के बाद आ रही है ये, काफी दिनों से लगातार लोग डिमांड कर रहे थे। 100 दिन की strategy देखेंगे यूपीपीएससी 2020 के लिए। हमारे पास अभी काफी ज्यादा टाइम है, इतना टाइम है इवन कि यूपीपीएससी 2020 की pre के साथ साथ जो mains के basic concept है उस पर भी फोकस किया जा सकता है। बस जरूरत है सही रणनीति की, क्या-क्या चीजें पढ़नी है, उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्या-क्या चीजें नहीं पढ़नी है। ये ऑफिशियल सिलेबस खोला है मैंने आपके सामने और इसमें कंप्लीट स्टडी देखेंगे। भैया 100 दिन बहुत ज्यादा होता है। यूपी pcs के लिए आप पूरी अगर एकदम फ्रेश स्टार्ट भी कर रहे हैं तब भी पूरा ही हो सकता है। बस बशर्ते शर्त यही है कुछ कि भैया डेली 6 से करीबन 6 घंटे के आसपास जरूर आपको पढ़ना पड़ेगा। आप चाहें तो हमारा पूरा का पूरा जो है वन स्टॉप डेस्टिनेशन ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं या फिर हमारी प्लेलिस्ट भी देख के जो है पूरी तैयारी कर सकते हैं। अब इसमें देखिए मैंने ऑफिशियल सिलेबस खोल लिया, ये है पूरा ऑफिशियल सिलेबस। जीएस वन का यहाँ पे पूरा strategy बताई जाएगी, जीएस टू के लिए अलग से बताई जा चुकी है। उससे पहले एक आपको यहाँ पे सूचना देनी है, ये हमारा टेलीग्राम में ओनली यूपीपीएससी ये ऑफिशियली ग्रुप है हमारा, ठीक है। आप इसमें देख सकते हैं at the rate only UPPSC, इसमें कोई कहीं पे कुछ और नहीं है, डायरेक्टली लिखा हुआ है at the rate only UPPSC. ये हमारा ग्रुप है टेलीग्राम में, सिर्फ स्टडी फॉर civil services का यही ग्रुप है और कोई ग्रुप हमारा नहीं है, ओनली यूपीपीएससी, ठीक है। तो at the rate only UPPSC को जरूर ज्वाइन कर लेगा, सब कुछ इसमें मिलता रहेगा। अब देखिए ये है जीएस paper वन का पूरा सिलेबस, ठीक है। तो जीएस paper वन में अगर आप देखेंगे यहाँ पे 200 मार्क्स का paper होता है, 2 घंटे का होता है, 150 क्वेश्चन आते हैं इसमें और इसी में कट ऑफ बनता है। कट ऑफ कितना जाता है ये आपको पहले तो है दिमाग में रखना चाहिए, ये दि-, बात दिमाग में ध्यान रखनी चाहिए कि भैया अगर आपको prelims जो है क्लियर करना है, क्योंकि 2020 की सीटें भी बहुत ज्यादा कम हैं, ठीक है, और उसमें भी 13 गुना वाला हिसाब किताब है कि भैया जितनी सीटें हैं सिर्फ उसका 13 गुना mains में जाएंगे, तो एक आपको स्मार्ट रणनीति की जरूरत होगी। रणनीति की सारी चीजें दुनिया में बहुत सारा मटेरियल पड़ा हुआ है, सब कुछ कूड़ा कचड़ा पड़ा है, हर चीज नहीं पढ़नी है, बहुत ही सिलेक्टिव पढ़ना है, बहुत ही फोकस रह के तैयारी करनी है, तभी यहाँ पे सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि कंपटीशन वैसे ही बहुत ज्यादा टफ है। 200 मार्क्स में अगर आप ये टारगेट करिए कि आप करीबन जो है कम से कम 130 नंबर के आसपास आपको लाने ही लाने हैं, तभी जाके यहाँ पे सिलेक्शन हो सकता है। यानी कि आपको ये करना है। एक बात और है, इसमें यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है 1/3 की, ठीक है, तो और एक्स्ट्रा थोड़ा सा सतर्क रहना है यहाँ पे। निगेटिव मार्किंग के साथ आप ये समझिए यूपी pcs के ज्यादातर exam है वहां पे 65% से लेके 70% तक कट ऑफ जाता है। ये एक आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना पड़ेगा। 70% आप अगर करा है तो मतलब यहाँ पे बिल्कुल आपको mains की टिकट मिल जाएगी। वैसे भी pre का कोई फाइनल रैंक में तो कुछ रोल होता नहीं है, सिर्फ mains के देने के लिए आप जो है एलिजिबल है कि नहीं, बस उसके लिए pre का test होता है बस, बाकी इसका कोई महत्व नहीं है ऐसा। लेकिन mains देने के लिए बड़ी मेहनत मशक्कत करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आप ये समझिए डेढ़ सौ क्वेश्चन अगर आएंगे चार पांच तो आप आयोग के लिए तो थोड़ा सा दान दक्षिणा के रूप में रख सकते हैं, क्योंकि दो चार क्वेश्चन गलत होंगे और दो चार क्वेश्चन में एक आध से ज़्यादा आंसर होंगे और एक आध क्वेश्चन जो है एकदम ही जो है आउटडेटेड हो जाएगा, जिसका कोई आंसर बता ही नहीं पाएगा। आप ये यकीन मानिए कि करीबन 145 क्वेश्चन आपके पास हैं, सामने रखे हुए हैं, जो कि आपको अटेम्प्ट करने हैं, जहां पे आपको नंबर मिल सकता है, जहां से आपका कट ऑफ क्लियर हो सकता है। आपको एक टारगेट रखना पड़ेगा। पिछली बार जो बता रहे हैं लोग, अभी तक कट ऑफ तो डिक्लेयर हुआ नहीं ऑफिशियली, लेकिन ये जरूर बताया जा रहा है कि 94, 95 क्वेश्चंस पे गई है मेरिट, जबकि पिछली बार की सीटें थोड़ी ज्यादा थी इस बार से, इस बार सीटें थोड़ी सी कम हैं। तो इसलिए आप ये यकीन मानिए आपको कम से कम टारगेट 95 से 100 क्वेश्चन का लेना पड़ेगा। सबसे पहली बात ये बिल्कुल मान लीजिए भैया, अगर यहां पे कूदे हैं, सिलेक्शन चाहिए तो रियलिटी एक्सेप्ट करना सीखिए। कोई कह देगा कि हम सत्तर, सत्तर क्वेश्चन में कट ऑफ में क्लियर हो जाएगा, 80 में क्लियर हो जाएगा। हर बार ऐसे बेवकूफ बनाने वाले लोग आते हैं। प्लीज आप लोग सतर्क रहिए। यूपी में वैसे भी जनसंख्या बहुत ज्यादा है, इसीलिए कई लोग जो है इसको अपना रोजगार का साधन भी समझने लगे हैं। बिल्कुल सबको बिल्कुल राइट है ऐसा कि सब लोग अपना अपना ये सब चीजें खोलें और ये सब चीजें बढ़ाएं, लेकिन जो ये लोग जो है बेवकूफी करते हैं जो और लोगों का हुतिया काटते हैं, ये बड़ी समस्या है बस। खैर, स्टडी फॉर civil services आपके लिए लगातार लगा हुआ है। हमने पूरी आपको test series भी दी है, पूरा स्टडी मटेरियल भी दिया है। इतना सफिशिएंट है वो कि अगर आप इवन हमारी प्लेलिस्ट पूरी देख लें, आप pre आराम से क्लियर कर सकते हैं। लेकिन एक बात शर्त यही है कि पापा वीडियो ये नहीं कि आपने एक वीडियो देखा और फिर रोने लगे कि हमने तो एक वीडियो देखा था फिर भी नहीं हुआ, ऐसा नहीं करना है तो पूरा करना है और नहीं करना है तो बिल्कुल नहीं करना है। देखिए डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे। मैंने आपको बताया कि अब, अब ये समझिए कि भैया क्वेश्चन आते कहां कहां से हैं। अगर आपको पंचानवे सौ नंबर सौ क्वेश्चन का टारगेट करना है कि सही करने हैं आपको सौ क्वेश्चन, तो भैया क्वेश्चन निकाले कहां से, कहां कहां से क्वेश्चन आते हैं। आखिर क्वेश्चन आते हैं सबसे पहले करंट अफेयर से। करंट अफेयर बिल्कुल भैया खा लेना, चबा लेना, पी लेना बिल्कुल। तीस क्वेश्चन के आसपास यहां पे आएंगे। अगर आपने ये वाले सेक्शन में गलत कर दिए तो आपको इसका खामियाजा जरूर भुगतना पड़ सकता है। भैया करंट अफेयर के पूरे के पूरे नंबर चाहिए हमको, ये ध्यान रखिएगा। तो करंट अफेयर के कितने यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं, करीबन तीस क्वेश्चन आते हैं। इसमें आपका इंडिया का टोटल करंट अफेयर होता है, यूपी के भी दो चार क्वेश्चन आ जाते हैं। ये तीस क्वेश्चन आपको चाहिए। ये वाले क्वेश्चन बहुत ही इजी होते हैं, नॉर्मल होते हैं, इनको कोई भी कर सकता है। नॉर्मल सी बस फोकस तैयारी करने की जरूरत है। यहाँ पे क्या चीज पढ़नी क्या नहीं पढ़नी है ये समझ लीजिए। हर चीज पूरा पोथी नहीं पढ़नी होती है, सिलेक्टिव पढ़ना होता है। यूपी pcs के लिए स्टडी फॉर civil services से ज्यादा किसी ने रिसर्च की हो ऐसा जो है मुमकिन नहीं है अभी तक, तो आगे भले ही कोई रिसर्च कर ले। हमने यूपी pcs के हर exam के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की एनालिसिस दी है, लगातार हमने सिलेक्शन दिए हैं pre में।
ठीक है 2017 में 18 में 19 में 2019 में जब सिर्फ छह हजार लोग सिलेक्ट हुए थे तब भी हमारे पेड ग्रुप से डायरेक्टली 107 हुए थे और टोटल मिला के study for civil services group से 488 से ज्यादा सिलेक्शन हुए थे। पूरी पूरी कोचिंग के जितने बैच नहीं होते हैं लोगों के, उससे ज्यादा हमारे सिलेक्शन होते हैं। इसलिए ध्यान से रखिएगा भैया, ये 30 नंबर आपको चाहिए। अगर आपको 100 क्वेश्चन जो 30 क्वेश्चन जो है आपके, आपको पूरे चाहिए, बिल्कुल भी एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए यहाँ पे। अगर ये वाला सेक्शन आपने क्रॉस कर लिया, मतलब कुछ स्टेजेस हैं एक्चुअली, अगर आपको 100 क्वेश्चन तक सही करना है तो भैया कुछ स्टेजेस पार करनी पड़ेंगी। पहली स्टेज है आपको करंट अफेयर बिल्कुल कवर करना है बिना एक भी यहां पे मार्क्स गवाए। तीस में आप मान लीजिए, चलो भैया इंसान है हम लोग, तो 25 के 26 के आसपास मान लो आप यहां पे कर लोगे तब भी ठीक है। क्या पढ़ना पड़ेगा करंट अफेयर में? देखिए 11 अक्टूबर को paper है, आप ये यकीन मानिए कि भैया 30 सितंबर से पहले का करंट अफेयर पढ़ना है। कितना पढ़ना है? 30 सितंबर से पहले 6 महीने का। आप ये यकीन मानिए सितंबर हो गया, ठीक है, फिर ये अगस्त हो गया, पीछे जाते हुए जुलाई हो गया, जून हो गया, मई हो गया, अप्रैल, सॉरी मार्च हो गया, सॉरी मई के पहले क्या आएगा, अप्रैल आएगा, तो अप्रैल हो गया, मार्च हो गया, ये जो करीबन हो गया आपका पांच छह महीने का। तो सितंबर से पहले जाते हुए अप्रैल से मतलब सितंबर तक का तो आपको बहुत अच्छी तरीके से करना है, बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से करना है, ठीक है। उसके बाद भी यह है कि भैया अप्रैल से तो आपने कर लिया, लेकिन अभी बात नहीं बनेगी। करंट अफेयर आपको करना कैसे ये समझिए। देखो करंट अफेयर में 30 जो है क्वेश्चन फंसे हुए हैं और 100 क्वेश्चन आपको क्रॉस करने के लिए 30 क्वेश्चन वाली स्टेज पार करनी पड़ेगी। तो आप कैसे करो कि आप जो है एक जनवरी जनवरी 2020 से लेके और सितंबर के एंड तक का ये पूरा करंट अफेयर खा जाओ, पी जाओ, बिल्कुल चबा जाओ। ये 9 महीने का करंट अफेयर है, ये आपको बहुत अच्छे से करना है। इसमें भी जो शुरुआती 6 महीने हैं, यानी कि अप्रैल से लेके सितंबर तक का, ये वाला और ज्यादा अच्छे से करना है, बिल्कुल रट डालना है ये, ठीक है। 9 महीने का टोटल करना है और ये आपका 6 महीने का ये करना है। इसमें ऑलमोस्ट 30 में से करीबन 26 सवाल आ सकते हैं, क्योंकि कुछ सवाल थोड़े और पहले के भी पूछ लिए जाते हैं। को कहा तो यही जाता है और अभी तक का ट्रेंड यही रहा है कि भैया एक साल के करंट अफेयर करने चाहिए, एक साल के तो जरूर करने चाहिए, लेकिन जो latest 6 महीने वाले हैं वो बहुत ज्यादा अच्छे से करने चाहिए। मतलब मानिए जैसे 30 सवाल हैं यहाँ पे, ठीक है, 30 सवाल में से जो latest 6 महीने वाले में से करीबन 24 सवाल आ जाएंगे, ठीक है। और उससे पहले वाले में टोटल आप 5, 6 या 8, 9, 10 तक जा सकता है आंकड़ा। तो ज्यादा फोकस कहां करना है, latest 6 महीने वालों पे, ठीक है। तो अगर सेफ साइड रहना है भैया आपको, तो अगली बार जो हमारा जो नवंबर 2019 से हमने बाइलिंगुअल वाला दिया है, नवंबर 2019, दिसंबर 2019 से लेके पूरी ये सितंबर तक का जो मंथली करंट अफेयर है, बस उतना पढ़ लो, उसमें यूपी pcs का prelims आपका आराम से कवर हो जाएगा। ये जो है हम आपको बिल्कुल अच्छी तरह से अश्योर कर रहे हैं यहाँ पे, लेकिन पूरा पढ़ना पड़ेगा। बस समस्या यही है कि आप लोग जो है बीच बीच में कुकू कुकू मत करना यार। अब रिसर्च करी है, एनालिसिस करी है तो उसको मान लेना बस, ये ठीक है, वरना आप भी सब लोग रिसर्च इसी में आ जाओ, जैसे कई लोग आ चुके हैं आजकल, तो सब लोग भैया पढ़ाने ही लगो, फिर पढ़ो नहीं। तो अगर एक्सपर्ट बनना है तो फिर उसी में कूद जाओ, या फिर हम जो हमारी टीम आपकी रिसर्च रिसर्च करती है उसको मानो। तो करंट अफेयर के लिए देखो सौ आपको क्वेश्चन करने हैं, ठीक है, डेढ़ सौ में से सौ सही करने हैं, ध्यान रखिएगा निगेटिव मार्किंग को इंक्लूड करके करने हैं, वन थर्ड निगेटिव मार्किंग है, ध्यान रखिएगा ये चीज। अब तीस क्वेश्चन आपको जो है मान लीजिए ये करंट अफेयर के हैं, कैसे हो जाएंगे, नवंबर 2019 से लेके ये सितंबर 2020 तक का बिल्कुल अच्छे से कर लेना। उसमें से भी बहुत ज्यादा फोकस कहां करना है, अप्रैल 2020 से लेके सितंबर 2020 तक का। बस कहां से करना है वो सोर्स भी बता दे रहा हूं, सिर्फ स्टडी फॉर civil services का जो मंथली हमने बाइलिंगुअल दिया है आपके लिए, उसमें पहले आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर दिए जाते हैं, फिर उसी क्वेश्चन के वन लाइनर और क्वेश्चंस दिए जाते हैं। बस इतना कर लेना, इतने में सफिशिएंट हो जाएगा। अगर आप हमारे पेड ग्रुप वाले हो तो आपको करंट अफेयर की पीडीएफ के साथ साथ करंट अफेयर के छह test मिलेंगे। तो अगर कोई चीज इससे इधर उधर छूट गई है तो वो हम आपको छह test के माध्यम से करा देंगे। जो लोग नहीं पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं उनके लिए भी कोई समस्या नहीं है, सारे वीडियो उनके फ्री रहेंगे। तो करंट अफेयर का क्या करना है आपको, एक तो ये आपको पूरा का पूरा ये जहां से बताया मैंने कि ये टोटल देखना है आपको नवंबर 2019 से लेकर सितंबर 2020 तक का, प्लस जो छह test है वो, और प्लस अगर और कोई एक्स्ट्रा चीज होगी तो वो भी बता दी जाएगी। अब उसमें एक्स्ट्रा चीज क्या होगी आप वो समझो भैया, इकोनॉमी के लिए जैसे एक्स्ट्रा चीज है budget, union budget plus economic survey और प्लस यूपी बजट, ये तीनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। इन तीनों का एक ही पापा video में मैंने कवर कर दिया है, बस उतना देख लेना, कहीं से भी देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उसको रट डालो। पांच घंटे का करीबन video है, उसमें आपको यूनियन बजट 2020-21 वाला, इकोनॉमिक सर्वे के मेन पॉइंट और प्लस जो है यूपी का बजट, ये तीनों चीजें इसमें कवर हो गई। तो ये भी तो करंट अफेयर का ही पार्ट हुआ, क्योंकि इकोनॉमी में भी तो ज्यादातर चीजें फोकस कहां पे आती हैं, करंट से ही तो पूछा जाता है। एक चीज और है भैया कि latest जो मिनरल और एग्रीकल्चर का डेटा है वो भी अब अपडेट हो गया है, तो वो भी आपको जल्दी मिल जाएगा, टेंशन मत लेना, सब हो जाएगा। हम लोग टारगेट अपनी strategy कर रहे थे भैया कि 100 क्वेश्चन हमको करने हैं, 30 क्वेश्चन आपके हो गए करंट अफेयर से, एटलीस्ट इतने आएंगे। नंबर टू फोकस करना है आपको हिस्ट्री पे। देखिए हिस्ट्री में क्या लिखा है, history of India and Indian national movement. History में करीबन आते हैं 25 क्वेश्चन आते हैं, 25 से 26 क्वेश्चन आते हैं। ज्यादातर फोकस रहता है मॉडर्न पे, आधे से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं मॉडर्न के। अगर मान लीजिए 26 के आसपास क्वेश्चन आए तो भैया 13-14 क्वेश्चन आएंगे मॉडर्न के, ये ध्यान रखिए। सबसे ज्यादा फोकस करना है आपको मॉडर्न की स्पेक्ट्रम वाले पापा video पे, प्लस 500 क्वेश्चन जो स्पेक्ट्रम का पापा video दिया है वो करना है, और प्लस इसके बाद एंशिएंट और मिडिवल का पापा video देख लीजिएगा। या फिर आप इसमें एक काम और कर सकते हैं, जैसे आपके पास अगर बुक वुक से अपना पढ़ रहे हैं तो ज्यादा फोकस कहां पे करना है, मॉडर्न पे करना है, ठीक है। मॉडर्न के लिए स्पेक्ट्रम बुक भी पढ़ी जा सकती है, इसके पांडे भी पढ़ी जा सकती है।
और एंशियंट और मिडीवल के लिए एस के पांडे पढ़िए, और या फिर इसके साथ साथ ओल्ड एनसीईआरटी वाली जो आर एस शर्मा है और एंशियंट के लिए हो गई, और मिडीवल के लिए ओल्ड एनसीईआरटी वाली आपकी सतीश चंद्रा हो गई। देखिए हिस्ट्री पढ़नी कैसे वो समझिए। अभी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, सौ दिन का टाइम है, ठीक है। सौ दिन में आप ऐसे चालू करिए कि भैया पहले एंशियंट करेंगे, फिर मिडीवल करेंगे और फिर मॉडर्न करेंगे। इस तरह से अगर करेंगे तो समझ में भी आएगी, और इसको थोड़ा समझिए भी। कोई चीज आपने पढ़ी उसको थोड़ा सा आंख बंद करके सोचिए कि भैया ये ये चीज हमने पढ़ ली, अपने आप को समझाने की कोशिश करिए, वरना नहीं समझ में आ पाएगी हिस्ट्री। और कई सारी फैक्ट इसमें ऐसे होंगे जो आपको रटने पड़ेंगे ही पड़ेंगे, चाहे जितना बड़ा विद्वान आ जाए, हर चीज की ट्रिक नहीं बनाई जा सकती है, ठीक है। अगर आप नॉर्मल इंसान हो मेरी तरह तो मैं आपके लिए strategy बता रहा हूं। अगर आप सुपरमैन हो तो भैया अपना सुपरमैन हो तो, तो उड़ के paper कर ही लोगे, फिर नॉर्मल हो तभी मेरी strategy सुनना, ठीक है। मैं strategy बनाता हूं सिर्फ नॉर्मल कॉमन लोगों के लिए। एंशियंट के लिए क्या करना है भैया, एक ओल्ड एनसीईआरटी वाली बुक आती है आर एस शर्मा, एक रीडिंग मारनी है बस इससे। इसके बाद मिडेवल की सतीश चंद्रा की एक रीडिंग मारनी है और स्पेक्ट्रम की फिर एक रीडिंग मारनी है। लेकिन बेसिकली जो है एक रीडिंग तो यहाँ पे हो गई, ठीक है। उसके बाद आप अगर आपके पास एस के पांडे की है, या तो आप एस के पांडे की तीनों ले लो तो फिर ये कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और या फिर आप इन तीनों की बुक की जो एक रीडिंग मारने के बाद हमारा पापा video देख लीजिएगा, उसमें से सब कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है। प्लस हमारी जो समरी है, जो लोग पेड ग्रुप में है उनको हर ये एंशियंट की पूरी एस के पांडे की समरी दी गई है, मिडेवल की भी समरी दी गई है और मॉडर्न की भी आपको समरी दी गई है, स्पेक्ट्रम प्लस एस के पांडे मिला के। जो लोग मतलब पेड ग्रुप में उनको तो सिर्फ क्या क्या करना है, समरी पढ़नी है और एक हिस्ट्री की पूरी कंपाइलेशन फाइल पढ़नी है, प्लस हिस्ट्री के जो क्वेश्चन बैंक दिया हुआ है, एक पंद्रह सौ क्वेश्चन का एंशियंट मिडिवल मॉडर्न का क्वेश्चन बैंक है, वो टफ क्वेश्चंस का है, और एक वन थाउजेंड क्वेश्चन का क्वेश्चन बैंक है, वो आपको ये पढ़ना है, ठीक है। और जो लोग नहीं है उनको सिर्फ पापा video देखने हैं, और प्लस सबका जो पंद्रह सौ वाला अभी मैंने दिया है टफ क्वेश्चंस वाला, वो वाला video आपको फ्री है, आप देख लीजिए। वन थाउजेंड वाला क्वेश्चन वाला video फ्री है, बिल्कुल देख लीजिए। अब भैया पढ़ लोगे तो ये आ जाएगा वहां पे, ठीक है। नहीं पढ़ोगे तो फिर रोते रहोगे, जैसे पहले भी कुछ लोग हैं, अब कुछ लोग के साथ समस्या है, एक video देख लेते हैं वो थोड़ा सा, अब कहते हैं कि फिर उसके बाद आया नहीं, अरे यार तुम्हारे से तो आया ही नहीं है। दो हज़ार उन्नीस में ऐसे कई लोग रो रहे थे, अरे यार हमने तो इतना पढ़ा तुम्हारे, डेली डेली फॉलो किया है, आया ही नहीं तुम्हारे से कुछ, जबकि सिलेक्शन हुए पाँच सौ, लेकिन अब वो रो रहे हैं। जो रोंदू है रोंदू मत बनो, लुल्ल बनने की जरूरत नहीं है, दुनिया को कोसो मत, सारी चीजें आपको खुद करनी है। दुनिया में सारे लोग आपको, जैसे मैं गाइड कर सकता हूं आपको कि करना कैसे है, करना आपको खुद ही है, exam खुद ही देना है जाके वहां पे। तो या तो रोंदू बन लो और दूसरों को कोसते रहो, और या फिर चुपचाप पढ़ाई करके आराम से सिलेक्शन लेके कम से कम mains में दो, और mains में निकल जाए तो बढ़िया सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो सौ क्वेश्चन के लिए जो हमारी strategy थी, सबसे पहला टारगेट आपको करंट नहीं छोड़ना है, 25 क्वेश्चन की हिस्ट्री 55 क्वेश्चन में से आपको टारगेट करना है, 50 क्वेश्चन यहाँ पे आपके सही होने चाहिए, तभी जो है आगे बढ़ सकती है गाड़ी। तीसरा जो टारगेट है आपका, साइंस वाला सेक्शन मत छोड़ना, साइंस कुछ नहीं है, सिर्फ एनसीईआरटी के सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले वीडियोस, प्लस आप लूसेंट पढ़ सकते हो तो लूसेंट पढ़ लो, या फिर अगर आप स्टडी फॉर civil services के फॉलोअर हो तो भैया सिर्फ आपको क्या करना है, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक वाली जो एनसीईआरटी का बड़े पापा वीडियो है वो पूरा देख लीजिएगा, और एक साइंस का वन लाइनर कंपाइलेशन हमने पहले दिया था वो देख लीजिएगा। अभी उसी का पापा रिवीजन, क्योंकि कंपाइलेशन की फाइल पूरी अपडेट कर दी गई है, पापा रिवीजन अभी चल रहा है हिस्ट्री का, ठीक है। वैसे ही साइंस का भी चालू हो जाएगा, साइंस का भी चालू होगा, ज्योग्राफी का भी चालू होगा, और आपका जो है ये तीसरा कौन सा बचा है यहाँ पे अगर आप देखेंगे इन्वायरमेंट का भी चालू होगा, ठीक है। तो साइंस के लिए आप या तो आप बुक ही पढ़ लो सीधा, क्या करोगे, कैसे पढ़ोगे भैया, ये एनसीईआरटी पढ़ लो जाके, एनसीईआरटी प्लस जो लूसेंट के कुछ फैक्ट हैं वो पढ़ सकते हो, या फिर हमारा सिर्फ वन लाइनर वाला कंपाइलेशन वाला पापा वीडियो देखिए और बड़े पापा पूरी साइंस कवर, पूरी साइंस 20 से 25 क्वेश्चन कवर हो जाएंगे दो वीडियो देखने में। एक है 45 घंटे का बड़े पापा एनसीईआरटी साइंस वाला वीडियो, और एक है कंपाइलेशन वाला वीडियो, तो करीबन 10 से 15 घंटे का है वन लाइनर कंपाइलेशन। बस ये दो देखिएगा, इसी का जो कंपाइलेशन का अपडेटेड वर्जन आने वाला है। बुक पढ़नी है तो भैया एनसीईआरटी से पढ़ लो, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है वो प्लस लूसेंट पढ़ सकते हैं। अब इसमें समझ लीजिए 20 क्वेश्चन आते हैं करीबन, लेकिन दो चार क्वेश्चन इसमें से जो भैया करंट अफेयर के भी आएंगे, इसीलिए करंट अफेयर का रोल बहुत ही ज्यादा है। अगर बहुत मजा exam के बाद लेना है तो जैसे बता रहा है वैसे ही कर लेना। 100 क्वेश्चन का हमारा टारगेट था, मैंने आपको क्या बताया, 30 से 35 क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर के, तो यानी कि आपको, और प्लस जो है आपका हिस्ट्री हो गया 25 से 28 क्वेश्चन तक आ जाते हैं, साइंस में आ जाते हैं 20 क्वेश्चन तक, इन तीनों में मिला के करीबन आपके आते हैं 90 क्वेश्चन। आपको टारगेट रखना है करीबन 70 यहाँ पे जरूर निकालना है, 70 से 80 यहाँ पे इन सब सेक्शन से निकालना है, और बहुत ही पॉसिबल है। अगर आर्ट साइड वाले हो, साइंस नहीं समझ में आती है, तब भी आप टारगेट करो 20 में से 10 क्वेश्चन तो सही करके आने ही आने हैं, इससे कम नहीं करना है, वरना नहीं होता है भैया जी। और क्या करना है वो समझिए। अब इसके बाद चौथा सेक्शन क्या बचा भैया, 100 क्वेश्चन का जो हमको पड़ाव पार करना है, उसके बाद एक है इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट के लिए भैया कुछ ना करो, सिर्फ हमारी कंपाइलेशन पढ़ लेना बस, उसका पापा रिवीजन मैं चालू करने वाला हूं, इसीलिए ये जो है स्पीकर मंगाया है। स्पीकर की आवाज कैसी लग रही है बताना जरूर, बहुत ही जबरदस्त है, मजा आ रहा है एकदम रिकॉर्ड करने में आज। तो ये जो है इन्वायरमेंट का कंपाइलेशन का पापा रिवीजन वाला वीडियो मैं खुद बना दूंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बहुत जल्दी जल्दी काम होगा, काफी दिनों से रुका पड़ा था सब, सपोर्ट चाहिए बस आपका, बस इसीलिए मंगाया है, बेहतरीन धांसू आवाज होनी चाहिए। इन्वायरमेंट के लिए क्या करना है आपको, सिंपली शंकर आईएएस का पापा वीडियो हम दे चुके हैं, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, उससे uppsc और स्टेट pcs दोनों का कवर हो जाता है। लेकिन सिर्फ अगर uppcs की बात करें तो सिर्फ हमारी कंपाइलेशन पे एक वीडियो बना हुआ है, वन लाइनर पापा वीडियो, जिसका अपडेटेड वर्जन और आने वाला है वो अभी आगे, आप उतना भी देख लोगे तो काफी है। इसके अलावा जो इन्वायरमेंट का कुछ फैक्चुअल चीजें हैं, नेशनल पार्क कितने बढ़ गए, टाइगर रिजर्व कितने बढ़ गए, बायोस्फीयर रिजर्व कितने बढ़ गए, यूपी में कितने हो गए, रामसर साइट कितनी हो गई, ये सारी चीजें। इन सारी चीजों को मैं आपको लगातार ट्विटर पे जो पिक दे रहा हूं वहां पे मैं आपको दे दूंगा। जैसे अभी मैंने पांच मिनट में इकोनॉमी के सारे फैक्ट बताए थे, वैसे ही एक दिन इसकी पिक बना के वो कर देंगे, ठीक है। अब भैया इन्वायरमेंट में तेरह चौदह क्वेश्चन आते हैं, ध्यान रखिएगा, ये कोई छोटा मोटा सेक्शन नहीं है, समझ रहे हो आप। तो अगर आप देखें तो डेढ़ सौ जो हमने देखा था कि भैया डेढ़ सौ में से पांच अपने पास आयोग ने रख लिए, एक सौ पैंतालीस जो बचे उसमें हमारा टारगेट है सौ क्वेश्चन सही करने का। सौ क्वेश्चन के लिए क्या करना है, करंट अफेयर, फिर नंबर टू हिस्ट्री हो गई, नंबर थ्री साइंस हो गई, नंबर फोर इन्वायरमेंट हो गई। अगर आपने ये चारों सेक्शन पूरे ध्यान से कर लिए, कहाँ से कर लिए हैं वो मैंने बता दिया आपको, ठीक है। आपके करीबन यहाँ पे 90 या 85 से 90 क्वेश्चन यहाँ पे सही हो जाएंगे। यहाँ पे जो इस, इसमें कितने आएंगे, 100 से 110 क्वेश्चन आते हैं यहाँ पे। अब बचा फिर क्या, फिर बचा ज्योग्राफी। अब ज्योग्राफी को ऐसा तो है नहीं कि छोड़ दें। अब देखो भैया ऐसा है, साइंस और ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट, इसमें बड़ा ओवरलैप है। कई सारी चीज़ें साइंस और ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट में तीनों में होती हैं, ठीक है। तो वो मतलब कहाँ से ओवरलैप खत्म हुआ, कहाँ से चालू हुआ, ये सब चीज़ें समझ में नहीं आ सकती हैं, इसीलिए बेस कवर करना जरूरी है। एनसीईआरटी किसकी किसकी पढ़नी समझ है वो समझिए। एनसीईआरटी आप जो है पढ़िए, मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही एनसीईआरटी आपको किसकी किसकी पढ़नी वो समझिए पहले। देखिए एनसीईआरटी आपको पढ़नी चाहिए ज्योग्राफी की। ज्योग्राफी की सिक्स से लेकर टेन तक तो बहुत अच्छे से पढ़नी चाहिए, और इलेवेंथ की जो इंडियन फिजिकल इन्वायरमेंट है वो वाली बुक पढ़िए। सोलह वाली जो चैप्टर वाली बुक है वो एक बार चाहें तो स्किप कर सकते हैं कभी कभी, लेकिन उससे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। और ट्वेल्थ वाली जो है आपकी इंडिया पीपल इकोनॉमी और ह्यूमन ज्योग्राफी, उससे इतना नहीं आता है। एक आपके लिए खुशखबरी ये है कि ज्योग्राफी का ये जो ये है पूरा बेस, सिर्फ इस बेस के लिए हमने जो है कुछ बचा हुआ था सेक्शन, मेरे पास टाइम नहीं मिल रहा था, तो एक एडुकेटर है वो करेंगे, काफ़ी अच्छा ज्योग्राफी पढ़ा रहे हैं वो। तो आपको एनसीईआरटी ज्योग्राफी का पापा वीडियो करीबन जुलाई के एंड तक मिल जाना चाहिए। ये मेरी पॉसिबिलिटी कि मैं इतना कर दूंगा, लेकिन ज्योग्राफी का ये सिर्फ बेस था। आपको सिर्फ क्या करना है, बरनवाल का पापा वीडियो देखना है, Barnwal plus NCERT plus Google plus Wikipedia, सबका मिला के भैया एक इंग्लिश में दिया गया है, एक हिंदी में दिया गया है। थोड़ी सी पद्दी करनी पड़ेगी, थोड़ी कसरत करनी पड़ेगी, गूदा लाना पड़ेगा। 30 से 36 घंटे का वीडियो है ये, एक बार आप पूरा देख लीजिए। यूपी पीसीएस के किसी भी exam में अगर ज्योग्राफी के मान लीजिए, जैसे यूपी पीसीएस के pre में आते हैं, pcs pre में करीबन 15 क्वेश्चन तक आ जाते हैं, 15 आ जाते हैं, 18 आ जाते हैं, उसमें से आपके करीबन 80% से ज्यादा क्वेश्चन इन्हीं वीडियो से हो जाएंगे जो मैंने दिया है स्टडी फॉर civil services का, हमारी टीम ने जो दिया है आपको पापा वीडियो, ठीक है, इतने से हो जाएगा कवर। अब ज्योग्राफी में 15 क्वेश्चन आ गए तो आपको 10 से 12 भैया यहां पे निकालना है। एक बात ये समझ लो, एनसीईआरटी है बेस, उसके बाद बरनवाल पढ़नी है बस, उसके बाद चार मैप हैं। मैप कौन कौन से भैया? वर्ल्ड ज्योग्राफी के दो मैप है, फिजिकल पॉलिटिकल इंडिया का है, फिजिकल पॉलिटिकल, बस यही वाला पढ़ना है बस, और कुछ नहीं। इससे बस ये है कि थोड़ा सा समझना है। मैंने कॉन्टिनेंट वाइज दिया था आपको, एशिया का और यूरोप का दे चुका हूं मैं, बाकी अभी बचा हुआ है। अगर आप लोग रिस्पॉन्ड करेंगे तो वहां पे वो वाला भी दे दिया जाएगा। सारे कॉन्टिनेंट का मिला के मैं एक वर्ल्ड ज्योग्राफी का, ज्योग्राफी थ्रू मैप्स का एक पापा वीडियो रिलीज कर दूंगा, उसकी कोई टेंशन नहीं है। जैसे पहले किया था उससे और बेहतर तरीके से करेंगे। ज्योग्राफी में सिर्फ इतना पढ़ना है। ज्योग्राफी में भी आपको करीबन पंद्रह सोलह अगर क्वेश्चन आते हैं तो आपको दस क्वेश्चन के आसपास निकालने हैं यहाँ पे, ठीक है। बचा इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स में ऐसा कुछ बेसिक नहीं आता है, uppsc exam है, साफ बात, ठीक है। क्या क्या आता है भैया इकोनॉमिक्स में? एक तो हो गया आपका गवर्नमेंट स्कीम आ जाती है थोड़ी बहुत, latest इकोनॉमिक current affair आ जाएगा भैया, ठीक है, बैंकिंग का थोड़ा बहुत news आ जाएगा। ये मतलब ज्यादातर फोकस इकोनॉमी में कहां पे है? current affairs पे फोकस है। समझ रहे हो बात आप? current affair पे फोकस है। तो ये इकोनॉमी का मान लो अगर आपके 10 से 12 15 क्वेश्चन आ गए, क्योंकि इकोनॉमिक एंड डेवलपमेंट लिखा हुआ है, तो भैया जो 10 12 15 क्वेश्चन आ गए उसमें आप ये समझो कि ज्यादातर current affair की तरफ टिल्टेड होंगे। यानी क्वेश्चन आएंगे कहां कहां से भैया? यूनियन बजट से आ जाएंगे, इकोनॉमिक सर्वे से आ जाएंगे। अब इकोनॉमिक सर्वे में ये नहीं कि पूरा चैप्टर पढ़ने बैठ गए, वो uppsc के लिए है। इतना अभी यूपीपीसीएस ने अपने आप को डेवलप नहीं किया है कि वो पूरे इकोनॉमिक चैप्टर के अंदर से क्वेश्चन निकाल के लाने लगे। अब मेरी बात सुन के उनको गुस्सा आ जाए और उसमें ला दें तो वो बात अलग है, ठीक है। खैर ऐसा नहीं करेंगे सर जी, प्लीज ऐसा मत करिएगा, स्टूडेंट के साथ लॉस मत करिएगा मेरे साथ खुन्नस बनाने में। फिर दूसरा जो है यूपी बजट, ये ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इतने में जो है ऑलमोस्ट सारी चीजें आ जाती हैं। तो ये तो हो गई बात मोटा मोटा कि भैया सौ क्वेश्चन कैसे करोगे, इतना कर लेना। और देखिए ऐसा नहीं है कि मैं आपको सिर्फ बता रहा हूं कि करना कैसे, अब एक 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 समझते हैं जो ऑफिशियली सिलेबस में दिया हुआ है। अब यही चीजें देखिए हिंदी में भी लिखी हुई है यहाँ पे, ये देखिए हिंदी में लिखी हुई है, जो जैसा लिखा हो, चलो हिंदी से देखते हैं। देखिए ये जो समसामयिक घटनाएं हैं यानी current affair, तीस क्वेश्चन आते हैं यहाँ से। भारत का इतिहास राष्ट्रीय आंदोलन करीबन छब्बीस क्वेश्चन आते हैं यहाँ से। विश्व भूगोल और भारत का भूगोल, इससे करीबन पंद्रह से अठारह क्वेश्चन आते हैं। भारतीय राज, राजनीति और शासन, पॉलिटी की तो अभी मैंने बात ही नहीं की। पॉलिटी में ज्यादातर जो होती हैं क्या क्या आती हैं, लिस्टिंग, कौन किसको ओथ दिलाता है, कौन किससे जो जो है किसको रिजाइन सबमिट करता है, फंडामेंटल राइट्स कितने होते हैं, किस आर्टिकल में कौन सा चीजें डिफाइंड है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, कैसे कैसे कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट हुआ भारत का, कौन कौन सी बॉडी कॉन्स्टिट्यूशनल होती है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल होती है, एग्जीक्यूटिव होती है, स्टैट्यूटरी होती है। ये सारी चीजें listing Indian polity by Laxmikanth की जो हमारी प्लेलिस्ट है स्टडी फॉर civil services की, आप वो प्लेलिस्ट अगर पूरी देख लो, पॉलिटी में जितने भी क्वेश्चन आएंगे uppcs में, मैं आपको यकीन दिला रहा हूं 95% क्वेश्चन उसी प्लेलिस्ट से आएंगे। दो, दो चार परसेंट आएंगे बाकी इधर उधर, वो तो current affair, वो तो अपडेट करना ही पड़ेगा, वो तो ऑलरेडी current affair में हो चुका है। समझ रहे हो बात आप? तो ये जो है भैया इसमें क्वेश्चन कितने आ जाते हैं, कभी दस आ जाते हैं, कभी बारह आ जाते हैं, कभी चौदह आ जाते हैं, कोई ऐसा ठिकाना नहीं है। आर्थिक और सामाजिक विकास, अब इसमें क्या है, ये कुछ कॉन्सेप्ट है। सतत विकास, सतत विकास का क्या मतलब हो गया भैया? ये हो गया आपका sustainable development, poverty inclusion, demographic social sector initiative. अब इनको टर्म्स को पढ़िए आप भैया, समझिए ध्यान से। सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक बार पढ़ लोगे तो pre मेन दोनों के लिए हो जाएगा कॉमन, समझ रहे हो? अभी आपके पास 100 दिन है, हर चीज बेसिक ऐसे करनी है कि मेंस का सोच के करनी है। जैसे बेसिक सब्जेक्ट कौन कौन से हो गए, इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि बुक्स आपको पढ़नी पड़ेंगी। कौन कौन सी बुक पढ़नी पड़ेंगी समझ लो एक बार फिर से। देखो एनसीईआरटी की आपको क्या क्या पढ़नी है, ज्योग्राफी तो पढ़नी ही पढ़नी है, 6 से लेकर 12 तक पॉसिबल हो तो जरूर पढ़िए, ठीक है। 6 से लेकर 10 पे ज्यादा फोकस करना है, 11 की इंडियन फिजिकल एनवायरनमेंट पे, ठीक है। पॉलिटी के लिए नहीं पढ़नी है, कोई ऐसी जरूरत नहीं है एनसीईआरटी पढ़ने की, कुछ जरूरत नहीं है, ठीक। लेकिन अगर आपको मेंस भी देना है तो भैया एनसीईआरटी की सोशियोलॉजी की बुक पढ़नी पड़ेगी आपको, वो सोशल इश्यूज वाला जो जीएस वन का paper है उसके टॉपिक्स हैं उसमें, हालांकि pre में उसका कोई रोल नहीं है, ठीक है। लेकिन अभी से अगर आप पढ़ना चाहते हो तो मैंने आपको बता दे रहा हूं यहाँ पे। हिस्ट्री के लिए भैया अगर, अगर देखो हिस्ट्री के लिए सिर्फ एनसीईआरटी पढ़नी है तो न्यू एनसीईआरटी 6 से लेकर 12 तक पढ़ डालो पूरी, ऑलमोस्ट सारी चीजें कवर हो जाती हैं, लेकिन ठीक है। लेकिन फिर भी मैं कहूंगा एक बार आप जो है ये एस के पांडे की ये एंशिएंट मिडेवल ये जरूर पढ़ लीजिएगा, काफी कुछ इसमें से होता है। और मॉडर्न के लिए सिर्फ स्पेक्ट्रम को प्रेफर करिएगा, स्पेक्ट्रम बेटर है। बिपिन चंद्रा वाली भी पढ़ी जा सकती है, लेकिन वो क्रिटिकली एनालाइज करने के लिए सिर्फ मेंस के पॉइंट वहां से निकले जा सकते हैं, निकाले, लेकिन pre का इतना नहीं रोल है, ठीक है। और इकोनॉमी की बात करें, अगर आप एनसीईआरटी इकोनॉमी 9 से लेकर 12 तक एक बार पढ़नी चाहिए आपको। ट्वेल्थ का माइक्रो इकोनॉमिक्स वाला आप जरूर पढ़िए, माइक्रो छोड़ दीजिए। अच्छा मैं कह रहा हूं कई दिनों से कि मैं इसमें दे दूंगा पापा वीडियो, समस्या बस यही थी माइक वाली, ठीक है। अब मेरे पास आ चुका है, आपको बहुत जल्द कोशिश करूंगा। मैंने बोला है आपसे पहले भी कई बार, वीडियो फ्री थे, फ्री हैं, फ्री रहेंगे, लेकिन डिले होता है, क्या करें, सारी चीजें, इतनी सारी चीजें हैं, व्यूज कम हो रहे हैं। अभी तक मेरा फोकस कंटेंट पे था, अब आप लोगों ने व्यूज और सब्सक्राइबर कम कर दिए, तो भैया वो भी देखना है कि सर्वाइवल भी तो चलाना है, कैसे चलेगी गाड़ी अगर आप लोग जो है यहाँ पे नहीं साथ देते रहेंगे लगातार। भैया साहब बात यह है कि सिलेक्शन चाहिए स्टडी फॉर civil services को, उनके स्टूडेंट के। अगर आप लोग के सिलेक्शन नहीं होंगे और जो है हम लोग का ग्रोथ नहीं होगा तो कैसे मोटिवेशन मिलेगा आगे के वीडियो बनाने का। इसीलिए लगातार जो है आपका सिलेक्शन होना बहुत ज्यादा इसलिए भी जरूरी है क्योंकि हमारा भी वो आपका सिलेक्शन है, अगर आपके सिलेक्शन में हमारा सिलेक्शन है, ठीक है, आपको लगातार सिलेक्शन देना पड़ेगा। पिछली बार हमारे पेड ग्रुप से 107 सिलेक्शन हुए हैं, मुझे किसी भी कीमत पे बढ़ा के 150 कम से कम लाना है, जबकि इस बार सीटें कम है, ध्यान रखिएगा। बस जो पेड ग्रुप वाले सुन रहे हैं यहाँ पे हमारी पीडीएफ यानी कि कंपाइले, देखिए पीडीएफ कौन कौन सी होती है, एक होती है कंपाइलेशन जो हर बार अपडेट हो जाती है छह छह महीने में, एक होती है समरी जो हर बार अपडेट हो जाती है छह छह महीने में, प्लस हमारे जो स्टैंडर्ड बुक्स के क्वेश्चन बैंक होते हैं जो लगातार अपडेट होते रहते हैं, प्लस स्पेशल पीडीएफ होती है। अगर ये पढ़ ली किसी ने, उसको यूपी pcs prelims में कोई सिलेक्ट होने से रोक नहीं सकता है, चाहे जैसा भी paper आ जाए, इतना आप कर लोगे कि prelims का कट ऑफ आराम से क्लियर कर लोगे, ठीक है। हालांकि फिर हम लोग इसकी बात कर रहे थे, बेसिक मैंने आपको बता दी सब कुछ, ठीक है। बेसिक के लिए एनसीईआरटी पॉलिटी मत पढ़िएगा, कोई जरूरत नहीं है। इकोनॉमी नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक पढ़नी है, मैक्रो पढ़नी है, माइक्रो वाली नहीं पढ़नी है ट्वेल्थ की। हिस्ट्री अगर पढ़नी है एनसीईआरटी तो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक पूरी पढ़ डालो, ठीक है। हमने पूरे video दिए हुए हैं, पूरी प्लेलिस्ट बना दी, सारे video पब्लिक कर दूंगा एक दो दिन में, आप उसमें देखते रहना। अब उसमें एक साथ पब्लिक करने में व्यूज़ नहीं आएंगे, एक दो एक दो व्यूज़ आएंगे, लेकिन कर दे रहा हूँ आप लोगों के लिए, कर दे रहा हूँ। चाहे ना तो एक बार पढ़ डालना, एक बार ऐसे ही जो है उसको रिवीजन के लिए काम आ जाती है यहाँ पे। अब हिस्ट्री अगर आप ऐसे पढ़ोगे कि भैया एनसीईआरटी की बेस कवर कर लिया, फिर एसके पांडे से एंशिएंट मिडिवल कर लिया और स्पेक्ट्रम से आपने जो है मॉडर्न कर लिया, तो ये जो हिस्ट्री आपकी बनेगी भैया ये pre और mains दोनों के लिए बन जाएगी, मजा आ जाएगा बिल्कुल। pre और mains दोनों के लिए कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। हर चीज जो पढ़ रहे हो उसको सोचो दिमाग से कि क्या इसकी जरूरत है, अपने आप को समझाना चालू करो। जो रियल, जो ये जीएस पढ़ रहे हो आप, इसको रियल लाइफ में भी अपने उतारना चालू करो। कोई भी नई नई चीज देखो उसमें समझो, अपने आप के व्यूज बनाना चालू करो। हर चीजों में आपकी एनालिसिस होनी चाहिए। ये सब चीजें बहुत जरूरी हैं क्योंकि mains में सिर्फ answer writing काम आती है। चाहे जितने बड़े तोपची हो, चाहे जितने बड़े आप जो है होशियार हो, जितने बड़े मास्टर हो, अगर आपने answer writing नहीं करी है तो mains आप क्लियर कर ही नहीं सकते हो। इसीलिए बेस क्लियर करो अभी से, और उसके बाद रखो किस चीज के लिए कि भैया जीएस वन टू थ्री फोर के जो basic concept है उनके नोट पढ़ लो। उसके लिए हमारा अलग से वो चलेगा, उसके लिए पूरी video series भी आ चुकी है, अभी उसको अपडेट करके फिर से लाने वाले हैं। लेकिन answer writing वाला फिर वो ज्वाइन कर लेना। अभी हमारी मंथली answer writing है, तो अगर जो लोग तैयारी कर रहे हैं 2020 के लिए तो चाहे तो मंथली वाली ज्वाइन कर सकते हैं, सिर्फ वन थाउजेंड रुपए फीस है उसकी, ठीक है। तो खैर हम लोग तो मैंने आपको बता दिया स्टैंडर्ड कि क्या क्या पढ़नी है भैया बेसिक के लिए, ठीक है। अब देखिए पॉलिटी, पॉलिटी के लिए कैसे पढ़ना है आपको, सिर्फ लक्ष्मीकांत पढ़िए, ये pre में भी काम आएगी, mains में भी काम आएगी। हमने इसकी प्लेलिस्ट दे ली है, लेकिन सिक्स्थ एडिशन का बाईलिंगुअल में video फिर से आने वाला है, बहुत जल्द आने वाला है। अब अब सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी होगा। यहाँ पे काफी दिनों से गाड़ी रुकी हुई थी, अब गाड़ी नहीं रुकेगी। जब एक बार गाड़ी बढ़ती है तो बहुत तेजी से जो है सबको चीरते हुए आगे बढ़ेगी, टेंशन मत लेना आप। आप जो है पॉलिटी के लिए सिर्फ लक्ष्मीकांत पढ़ डालो बस। pre mains दोनों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जीएस टू का जो paper है लक्ष्मीकांत, उसमें से कई सारे टॉपिक कवर करता है जो नॉर्मल इंडियन पॉलिटी है प्लस गवर्नेंस वाली बुक, ठीक। तो पॉलिटी ये हो जाएगी इसमें। अब ज्योग्राफी का मैंने आपको ब-, यह बता ही दिया कि कैसे क्या करना है। बरनवाल एनसीईआरटी पढ़ ली, बस हो गया, ठीक है। हिस्ट्री के लिए मैंने आपको बता ही दिया है, इन्वायरमेंट के लिए मैंने आपको बता ही दिया है, सिर्फ हमारा कंपाइलेशन शंकर पढ़ लो तो फिर उसमें pre और mains दोनों का कवर हो जाता है, ठीक है। ये हो गया। ये और आपको अगर इसमें जो हम लोग ये सिलेबस वाइज बात कर रहे थे यहाँ पे, अभी मैंने एक चीज नहीं बताई जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो मिसलेनियस टॉपिक है, जहां से सबसे कम पद्दी करके सबसे ज्यादा नंबर लाते हैं, वो वाली चीज अभी बताऊंगा, लास्ट के लिए बचा के रखी है। अब ये हम लोग देख रहे थे, ये वाला आप टेंशन मत लीजिएगा, ये जो है ये टॉपिक को मैं कवर कर दूंगा। आ, ये वाला जो है ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट, गरीबी वाला हम लोग कर चुके हैं, अभी इकोनॉमी वाले में करूंगा तो इसका कर दूंगा, टेंशन मत लो। पर्यावरण वाला कोई टेंशन नहीं है, सिर्फ शंकर आईएएस और हमारा वन लाइनर। सामान्य विज्ञान मैंने आपको बता ही दिया, एनसीईआरटी सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक प्लस लूसेंट की पढ़ सकते हैं। अब उसी चीजों को देखो और यहाँ पर डिटेल में लिखा है, वही मैं बता चुका हूँ आपको।
कि क्या क्या चीजें हैं यहाँ पे। देखिए, इतिहास के अंतर्गत भारतीय इतिहास के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक पक्षों की व्यापक जानकारी पर विशेष ध्यान देना होगा। यह व्यापक काहे के लिए लिखा है? ये इसलिए लिखा है कि pre और मेन दोनों के लिए कवर हो जाए। तो आयोग चाहता है कि आप दोनों दोनों एक साथ क्लियर करो, लेकिन आप लोग जो है वो बरगला जाते हो बीच बीच में, इसलिए बरगलाने का नहीं है। जो चाहता है आयोग उसने लिखा है साफ साफ, ठीक है। अब देखिए, इसमें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर अभ्यर्थियों से स्वतंत्रता आंदोलन की प्रकृति तथा विशेषता, राष्ट्रवाद का अभ्युदय तथा स्वतंत्रता प्राप्ति के बारे में सामान्य जारी जानकारी अपेक्षित है। तो ये पढ़ना है आपको। भूगोल के लिए यहां पे बता दिया गया है, ठीक है। आपको मैंने पॉलिटी के लिए बता दिया है, बस एक बार एनसीईआर वो सॉरी लक्ष्मीकांत पढ़ लो, सब कवर हो जाएगा। इकोनॉमी के लिए मैंने आपको बताया है, सिर्फ एनसीईआरटी इकोनॉमी पढ़नी नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक, उसका पापा वीडियो आने वाला है, वो देख लीजिएगा। और पर्यावरण के लिए मैं बता चुका हूं, सामान्य विज्ञान पर भी ये लिखा हुआ है, बस ये है पूरा सिलेबस। लेकिन अभी मैंने आपको क्या बताया कि सारी चीजें बढ़िया हैं, लेकिन आपका टारगेट क्या है, prelims क्लियर करना। अगर वो नहीं क्लियर हुआ तो सब बेकार हो जाएगा, ठीक। उसके लिए क्या करना है वो समझो। डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, मैंने आपसे क्या क्या बताया, कैसे कैसे बताया, सब कुछ बताया कि भैया करंट अफेयर जो है आप 28 क्वेश्चन के आसपास जो है उसमें से ले आओ, 30-32 आते हैं क्वेश्चन, 28 आपको लाने हैं, ठीक है। साइंस में आपके 20 क्वेश्चन के आसपास आते हैं, कम से कम 15 से 18 जो है टारगेट रखिए, सही हो जाए। उसके बाद अगर आप देखेंगे कि भैया जो है इन्वायरमेंट का मैंने आपको बताया 13 क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादा ज़्यादातर फैक्चुअल होंगे कि भैया latest में क्या हुआ, रामसर कितनी जुड़ गई, ये सब मैं एक वीडियो दूंगा। लगातार फॉलो कर लोगे तो सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता है। आप हमारे पेड ग्रुप में भी एडमिशन ले सकते हो, 28 जून से चालू हो रहा है। जितनी भी पीडीएफ बताई, कंपाइलेशन बताई, test series बताई, स्पेशल पीडीएफ बताई, सब इसमें मिलेगा। लेकिन इसके साथ साथ ये इंडिया का पहला ऐसा ग्रुप है, यूपी pcs में हमारा डिस्कशन ग्रुप है, जिसमें कंटिन्यूअस हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज चलती है। जितने आप डाउट यहां पे पूछ रहे हो, जितने भी जो कॉन्सेप्चुअल डाउट है वो भी बताए जाते हैं। हमारा एक पूरा डिस्कशन ग्रुप, देखिए पेड ग्रुप में अगर आप आएंगे तो पहली बात तो आपको दो ग्रुप में ज्वाइन किया जाएगा। एक होगा मटेरियल ग्रुप, उसमें आपको पूरा मटेरियल दे दिया जाएगा एक साथ और बता दिया जाएगा कैसे कहां पे कब लेना है, जब आप चाहो तब आप पीडीएफ डाउनलोड करो, ठीक है। उसमें ऐसा कोई वैलिडिटी वाला नहीं है, आप चाहो तो अपने में डाउनलोड कर लो, बाद में भी देखते रहो, ठीक है। दूसरा, उसमें सिर्फ आप मैसेज नहीं दे सकते हो। दूसरा ग्रुप है डिस्कशन, उसमें हम आपको पूरा सब test सब देते रहते हैं। कोई आपकी तरफ से डाउट है, कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आ रहा है, कोई कंफ्यूजन हो रहा है किसी चीज़ को लेके, कुछ में किसी में और जो है चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रही हैं, पढ़ रहे हो, तो वो सारा गाइडेंस आपको डिस्कशन ग्रुप में हमारी टीम रहती है। और लगातार हम आपको अभी तक uppsc में था, uppcs में भी अब हमने कर दिया है, बीपीएससी में भी। तो आप चाहें तो एक नॉमिनल सी फीस लेके पेड ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। 28 जून से चालू हो रहा है, सारा वो सब मिलेगा। नहीं भी करेंगे तो कोई समस्या वाली बात नहीं है। प्लेलिस्ट मैं अभी बता रहा हूं, प्लेलिस्ट जरूर फॉलो कर लीजिएगा, सारे वीडियोस में देखिएगा। अगर सारे वीडियो देखे आपने, सारे वीडियो देखिएगा तभी मुझसे बात करिएगा, रोंदू मत बनिएगा और लुल्ल बनने की जरूरत नहीं है। ये हमने तो वीडियो देखे थे, हमारा नहीं हुआ। ऐसा नहीं करना है, ठीक है? ऐसे जो करोगे वो वहाँ पे फेसबुक में फिर हमको गरियाते रहते हैं जाके। ऐसे लोगों का ना कभी हुआ है कुछ और ना कभी होगा, ठीक है? और देखिए जो सिलेक्शन होता है अपना वो आराम से बढ़िया मौज करते हैं। 2017 मैं आपको बताता हूँ सिलेक्शन हम लोगों ने कब कब किए हैं। 2017 से सिलसिला चालू हुआ था। 2017 में pre में करीबन 98 हमारे जो है स्टूडेंट हुए थे, pre में सिलेक्ट हुए थे, ठीक है? 2018 में आंकड़ा बहुत ज्यादा बढ़ गया था। ये आंकड़ा था ये करीबन जो है 180 के आसपास लोग हमारे सिलेक्ट हो गए थे, 180 से लेके 190 तक पेड में डायरेक्टली, और टोटल मिला के 980 से समथिंग थे। मतलब 1000 सिलेक्शन जो टोटल uppsc के mains में जो लोग दिए हैं, 18000 से ज्यादा लोगों ने दिया है mains, उसमें से 1000 स्टडी फॉर civil services के थे। और ये 2019 में आंकड़ा गिरा है क्योंकि 6000 टोटली सिलेक्शन हुए, 13 गुना वाला रूल आ गया है, फिर भी 107 सिलेक्शन हुए हैं पेड ग्रुप से। जिसने पढ़ाई करी, अब देखिए ऐसा तो नहीं कि सबका सिलेक्शन हो जाता है, 107 लोगों का हुआ, लेकिन उसमें थे कितने लोग, उसमें थे करीबन जो है, अ, करीबन 900 समथिंग थे, मतलब 1000 लोग थे, 1000 में से सिर्फ 10% का हुआ। अब 10% लोगों ने सीरियसली पढ़ाई करी, जिन लोगों ने ट्रस्ट किया और वो हो गया। उसके बाद भी जो है करीबन 400, मैंने बताया था ना आपको 2019 में भी जो हमारी प्लेलिस्ट भी देख के गए, ऐसे भी थे लोग जो करीबन 480 के आसपास थे, सॉरी 380 के आसपास थे, ठीक है, 400 के आसपास लोग ऐसे भी थे जिन लोगों ने सिर्फ प्लेलिस्ट की पूरी फॉलो करा, एक एक video देखा और उनका सिलेक्शन हुआ, ठीक है। तो 380 ऐसे लोग भी थे जिन लोगों ने पूरा सिलेक्शन लिया है। अब उसमें से वही है कि अब जो है करीबन 1000 ऐसे लोग भी थे जिन लोगों ने हमारे प्लेलिस्ट में दो video देखे और वो समझ रहे थे कि भैया उसी से आ जाए सब। ऐसा नहीं है, प्लेलिस्ट एक डिजाइन करी गई, उसमें 150 video है यार, पढ़ना पड़ेगा, घिसना पड़ेगा, उसमें देखना पड़ता है सब कुछ। जब हम आपके लिए इतनी मेहनत कर सकते हैं, सारा video बना के आपको फ्री दे सकते हैं, आप पढ़ नहीं सकते हो यार। भैया पढ़ोगे तो तभी आगे बढ़ोगे, सिंपल बात यही है, ठीक है। हालांकि फिर हम लोग ये वाली बात कर रहे थे, 150 हम लोगों ने क्वेश्चन देखे थे। करंट में मैंने आपको बताया 28 के सही करके आने, 30 आते हैं। साइंस में 15 के सही करके आने, 15 से 18 20 आते हैं। इन्वायरमेंट में सब कम से कम 8-10 जरूर करके आना, 12-13 आते हैं। इकोनॉमी में जो है टोटल मैक्सिमम current affair रहता है, बजट बजट का मैंने बता दिया है। बजट के लिए मैंने आपको टेंशन ही खत्म कर दी है, तीनों बजट मिला के एक पापा video दे दिया है, UP budget, union budget, economic survey, बस वही देखना है, उसी में उसके क्वेश्चन भी है। 5 घंटे की मेहनत से पूरा बजट का कच्चा चिट्ठा फिनिश, उससे बाहर आ ही नहीं सकता है क्वेश्चन, बाहर नहीं आ सकता है क्योंकि भैया स्पीच और सब कुछ ऑफिशियल डेटा तो मैंने दे ही दिया है वहां पे। उसके अलावा अभी 5 मिनट का एक मैंने वो video दिया था, शॉर्ट video. अरे भैया इससे अगर बाहर आ जाए तो आप बताना जरूर, लेकिन ऐसे ही लोग बताना जो सीरियसली सारी चीजें फॉलो करते हैं। ये इधर उधर से जो कुकू करने आ जाते हैं ना, वो नहीं, ये कुकू पुपू इन सबसे मेरे ऊपर फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। खैर इकोनॉमी की ये बात हो गई, आपकी इन्वायरमेंट का बता दिया मैंने, फिर उसके बाद पॉलिटी का मैंने बताया। सिर्फ अभी हमारी प्लेलिस्ट देख लो, उतना काफी। अभी की जो प्लेलिस्ट है वो भी मोर देन सफिशिएंट है, 95% से ज्यादा क्वेश्चन वहीं से आ जाएंगे।
उतने में काफ़ी है। 10 से 12, 15, 18 तक क्वेश्चन आते हैं, आप आराम से इसमें जो है आधे ज़्यादा क्वेश्चन सही कर सकते हो। ज़्यादातर क्वेश्चन आर्टिकल आर्टिकल से रिलेटेड होते हैं। और प्लस इस पे पॉलिटी पे अभी हमने test series भी दी है, अभी लगातार मैं भी test series बनाऊंगा वो भी है, कई सारी चीज़ें इसमें मिलती रहेंगी, ठीक है। तो पॉलिटी हो गया आपका, और हिस्ट्री वाला तो यहाँ पे हुआ ही नहीं। हिस्ट्री में 25 से 28 क्वेश्चन आते हैं, जैसे बताया वैसे ही पढ़ लेना आराम से, जो है 20 क्वेश्चन कम से कम 20 से 22 सही करके आने हैं। हिस्ट्री में थोड़ा बहुत ये यूपी पीसीएस वाले लोग खेलते हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चन इधर उधर से उठा लाते हैं, एक ही दो क्वेश्चन होते हैं हालांकि जिसका आंसर किसी को नहीं पता है। जैसे किसी फेमस जो है अगर मान लो व्यक्ति है उसकी अर्थी को कंधा किसने दिया, ऐसा क्वेश्चन तक आ चुका है। तो ये क्वेश्चन का कोई रेलेवेंस नहीं है, लेकिन भैया आयोग है वो तो पूछ लेता है, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर आप पढ़ाई करोगे तो हो जाएगा। लेकिन सबका बाप बचा है इधर मिसलेनियस। मिसलेनियस में एक पापा video मिलेगा, सिर्फ एक पापा video. मिसलेनियस में टॉपिक कौन कौन से हैं समझो। मिसलेनियस में टॉपिक है सेंसस 2011, अर्बनाइजेशन वाला latest डेटा, एग्रीकल्चर का, मिनरल का latest data, twentieth livestock census, Indian state of forest report, इसी का UP version of Indian state of forest report, tiger census, list of institutions, international organisation और उनके हेडक्वार्टर, ये सारी चीजें मिला के मिसलेनियस। अब ये मिसलेनियस है तो हर सब्जेक्ट का कुछ कुछ है इसमें। ये वाले से करीबन 25 से 30 क्वेश्चन आते हैं, सिर्फ एक video मिलेगा आपको, करीबन 8 से 10 घंटे का मिलेगा वो video. भैया जी उसको चुपचाप जो है, बहिनी जी और भैया जी उसको रट लेना, खा लेना, बिल्कुल उससे नोट्स बना लेना, जैसा चाहो वैसा कर लेना। इसकी पीडीएफ सिर्फ पेड ग्रुप में मिलेगी, आप लोग उस video को जो है डाउनलोड करने के लिए स्वतंत्र हैं, उसको जरूर कर लेना। उसमें से आ जाएंगे करीबन 25 से 30 क्वेश्चन, और अगर आपने वो पूरा video देख लिया तो सारे के सारे क्वेश्चन सही होने की संभावना है। अब बाकी सब कुछ बता दिया है, पूरी थाली सजा के रख दी है, सारी डिश सजा के रख दी है। अब आपको ये तय करना है कि भैया क्या क्या खाना है, कैसे कैसे खाना है। जो मैंने यहाँ पे बताई ये चीजें, ये सारी की हमने प्लेलिस्ट में दे रखी है, मैं प्लेलिस्ट आपको दिखा दे रहा हूं। प्लेलिस्ट अगर आप फॉलो करेंगे सारे video मिल जाएंगे, ऊपर नीचे जरूर हो सकते हैं, ठीक है। ये चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, ध्यान रखिएगा। हमारा ऑफिशियल चैनल है study for civil services, Telegram में जाके at the rate study for civil services, YouTube में जाके आपको क्या खोजना है, uppsc 2020 playlist study for civil services आ जाएगी तुरंत। पहला जो रिजल्ट है ना, 175 के आसपास video है इसमें। ये वाले आपने अगर सारे देख डाले, अभी इसमें और video आएंगे क्योंकि अभी मिसलेनियस का पापा video आना है, लिस्ट ऑफ इंस्टीट्यूशंस का आना है, प्लस कुछ और इंपॉर्टेंट वीडियोस आने हैं, हमारी test series है लगातार। एक तो ये प्लेलिस्ट देखनी है आपको, और एक दूसरी जो है आपको कौन सी प्लेलिस्ट देखनी है, test series की। क्या सर्च करना है, uppsc 2020 test series study for civil services. ये जो पहली प्लेलिस्ट दिख रही है, 74 test है अभी इसमें, अभी इसमें करीबन 20 test और जोड़े जाएंगे। तो स्टडी फॉर civil services आपको पूरा प्लेटफॉर्म देता है भैया, पढ़ने का भी, test series का भी, बस आपको यूज करना है। लगातार अगर आप पढ़ेंगे तो बिल्कुल सिलेक्शन होके रहेगा, ठीक है।
इस तरह से आपको पढ़ना है लगातार। और आपके लिए फिर मैंने अभी प्लान किया है कि हर पंद्रह दिन में जो है एक बार ज़रूर लाइव आया करेंगे। कोई डाउट होंगे तो आप वहाँ पे ज़रूर पूछिए। यहाँ पे भी अगर आपको कोई भी डाउट लग रहा है तो ज़रूर पूछिए। पढ़ना इसी तरह से डेली के पाँच से छः घंटे आपको देने पड़ेंगे। एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, डेली ऐसा मत करिएगा कि एक दिन ज्योग्राफी एक दिन हिस्ट्री, ये थोड़ा सा गलत है। आप डेली जो है अपने टाइम को बांटिए। अगर छः घंटे आप पढ़ते हैं तो तीन तीन विषय को जो है आप मिक्स करिए कि एक दिन भैया हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी पढ़ेंगे, दूसरे दिन हम इकोनॉमी पढ़ेंगे, इन्वायरमेंट पढ़ेंगे, करंट पढ़ेंगे, मिसलेनियस। मिसलेनियस का तो एक ही बार पढ़ के छोड़ दो, उसमें तो कुछ है नहीं, ठीक है। और प्लस इसके अलावा यूपी जी के करंट अफेयर ये सब का बहुत माइन्यूट पोर्शन होता है, तीन चार पाँच क्वेश्चन होते हैं, आप उसको इवन निगलेक्ट कर दो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर नहीं भी निगलेक्ट करो तो सिंपल बस भैया एक यूपी जी के पापा video by study for civil service देख लेना, उसी में से हो जाएगा, उससे बाहर कुछ नहीं जाना है, ठीक है। वो यूपी जी के कवर कर देगा जो तीन चार क्वेश्चन आते हैं। बाकी जो यूपी के करंट अफेयर वो तो हम करवाते ही रहते हैं। ग्यारह अक्टूबर को है तो आप ये समझ लो कि आपको सितंबर के एंड तक आपको यूपी करंट अफेयर का मिल जाएगा पूरा वीडियो। ज़्यादा उसमें होता नहीं, एक आध अपडेट होते हैं बस हर महीने में बस, उससे ज़्यादा यूपी का होता नहीं कुछ ज़्यादा करंट अफेयर। दो तीन news होती हैं वो हम एक साथ इसीलिए छः सात महीने की कर देते हैं। उसका छः सात महीने का भी टोटल वीडियो था आधा ही घंटे का बनता है, तो टेंशन मत लेना, वो भी करवा देंगे। सारा कुछ प्लेलिस्ट में जोड़ते जाएंगे, बस आपको यकीन यहाँ पे करना है अपने आप पे और लगातार पढ़ाई पे जुट जाना है। सौ दिन है, आप ऐसे करिए तैयार यहाँ पे कि मेंस के basic concept भी क्लियर करने हैं, पहली बात, ठीक है। मेंस का बेसिक यहाँ पे क्लियर करते हुए जाना है। मेंस का बेसिक क्या मैंने जो बताई बुक आपको, बस वो कर लीजिएगा, ठीक है। दो प्लेलिस्ट आपको फॉलो करनी है, एक तो uppsc 2020 playlist study for civil services, एक uppsc 20 playlist test series study for civil services. Plus previous year question आपको लगाने हैं, वो हमने प्लेलिस्ट में ऑलरेडी इंक्लूड कर दिए हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप ज़्यादा लंबे ना लगाइएगा, सिर्फ जो है 2014 के बाद से लगाए जा सकते हैं, उसके पहले के भी लगाए जा सकते हैं, लेकिन उसमें से सिर्फ स्टैटिक वाले जो कॉन्सेप्ट हैं उसका कुछ कुछ पोर्शन आ जाता है। 2019 में भी ऐसा नहीं कि कोई भैया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं आया था। अब अभी तक क्या करते थे कि मान लो एक युद्ध हुआ तो युद्ध कब हुआ ये पूछ लेते थे, या फिर युद्ध में कौन जीता ये पूछ लेते थे, या कौन आ रहा ये पूछ लेते थे, या फिर कहाँ हुआ ये पूछ लेते थे। 2019 में क्या किया इन लोगों ने, इन चार में से दो तीन फैक्ट मिला दिए हैं, अब वो पूछ रहे हैं। तो इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का इंपॉर्टेंस अभी भी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पापा video मैं दे चुका हूं, अगर आप बोलो तो मैं मैंने फिर से एक पीपीटी बनवाई है, उसको मैं खुद ही रिकॉर्ड कर देता हूं, क्योंकि अब मेरे पास आ गया है माइक और अब मेरे पास आ गई डबल शक्ति, ठीक है। तो जो पावर थी वो और ज्यादा वो पावरफुल हो चुका हूं मैं। बस सब अब बस आपका सपोर्ट चाहिए, पूरा सब कुछ यहां पे रिकॉर्ड करेंगे, लगातार रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं, अगर मेरी आवाज नहीं पसंद है, लगता है कि यार बीच बीच में क्या हो जाता है यार इसको, तो भैया फिर आप अपने हिसाब से जैसे बताया वैसे कर लेना, वरना आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। अट्ठाईस जून से चालू हो रहा है, कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा, जितना इसमें मटेरियल दिया जाएगा बस उतना पढ़ लेना, pre आराम से क्लियर हो जाओगे। बस ये मैं ऐसी गारंटी नहीं दे सकता हूं फिर भी, क्योंकि हमारे पेड ग्रुप से सिलेक्शन सिर्फ दस परसेंट है, बाकी सब लोग नहीं पढ़ते हैं, जो लोग पढ़ते हैं उनका हो जाता है।
बाकी आपको इधर उधर बरगलाना है तो बिल्कुल आप बरगलाते रहिए। कई जगह आप जाओगे वहाँ पे डेटा अपडेट नहीं मिलेगा, कई इवन बड़ी बड़ी मैगजीन डेटा अपडेट नहीं करती हैं। अभी देखना एग्रीकल्चर मिनरल का कोई नहीं दे रहा है। अभी मैं जैसे ही उसमें दूंगा वीडियो, सब एकदम से साढ़े बन जाएंगे, सबकी मैगजीन वैगजीन और जो यूट्यूब चैनल है सब एकदम से दे देंगे। तो ये जो है हमारी मेहनत पे खाते हैं, ये समस्या है बस। खैर अब ये सब तो दुनिया है। अभी ईपीएफओ का आप देखिए, हमारा सोशल सिक्योरिटी वाला हमने, हमारी टीम ने बिल्कुल मेहनत करके नोट्स बनाए और एक चोर ने जो है अपने यूट्यूब में डाल दिए। उसका नाम भी मुझे लेना ठीक नहीं लग रहा है क्योंकि उसका नाम लूंगा तो ज़बरदस्ती पॉपुलर हो जाएगा। उसने अपने टेलीग्राम में भी डाल दिया, सेम टू सेम हमारा material, same to same exactly जैसे ही हमने सोशल सिक्योरिटी में नोट्स रिलीज किए अपने, वो उसने डाल दिए। तो ये सब खैर कुदरत देखती है, कर्मा देखता है। हम अपने काम में पूरी तरह से डेडिकेटेड हैं और ऑनेस्ट हैं, इसीलिए हमारे लगातार सिलेक्शन होते जा रहे हैं और हम लगातार ग्रोथ करते जा रहे हैं। Overall study for civil services family, चाहे वो सब्सक्राइबर के बेसिस पे हो, चाहे वो रिवेन्यू के बेसिस पे हो, चाहे वो सिलेक्शंस के बेसिस पे हो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सिलेक्शंस, और वो हम लगातार दे रहे हैं। ठीक है, बाकी कोई अगर समस्या हो तो बताइएगा। सी set में ऐसा कुछ वो strategy वाली बात नहीं है, तैंतीस परसेंट नंबर लाने हैं आपको। हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स, चार चीज़ों में से कुछ तो आता ही होगा। इसमें से हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स के करीबन अस्सी, अस्सी परसेंट यहीं से आ जाता है, अस्सी से पचासी परसेंट, पंद्रह परसेंट इंटरपर्सनल स्किल से आ जाता है। मत पढ़ो उसको, फालतू की चीज़ है, कोई समस्या नहीं, कोई उसमें मतलब मगजमारी करने से फायदा नहीं है। चार पांच क्वेश्चन आ भी जाएंगे, पंद्रह क्वेश्चन आ जाएंगे मान लो, उसमें से आधे तो आप कॉमन सेंस से कर सकते हो। काहे के लिए ऐसी चीज़ों में पद्दी करो जहां पे कोई फायदा ही नहीं है। और सी set वैसे भी क्वालिफाइंग है, कट ऑफ बनता है जीएस से। सी set का आप हमारा एक बड़े पापा video देख लीजिएगा, हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ्स के हमने प्रीवियस क्वेश्चन भी कराए हैं और पूरा कॉन्सेप्ट समझाया है। अगर आप बोलो मैं इसमें कुछ मैं भी कर सकता हूँ, रीजनिंग मैथ्स के पूरे जो है टॉपिक वाइज यहाँ पे दे सकता हूँ। बस बात यह कि सपोर्ट चाहिए आपका यार। सपोर्ट किस तरह से चाहिए, हर video को लाइक करा करो तुरंत और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो ताकि आपको आगे के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और सब्सक्राइब के साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन टैब ऑन कर लिया करो, प्लस अपने फ़ोन में जाके उसमें नोटिफिकेशन में जाके यूट्यूब के नोटिफिकेशन को अलाउ कर दिया करो। ठीक है, खैर अब बहुत देर बाद सुन लिया आपने, बस माफ़ी चाहता हूँ अगर मैंने आपको बोर किया हो। मकसद सिर्फ ये था कि आपका pre में सिलेक्शन हो सके और प्लस आपका mains का basic concept clear हो सके, इसीलिए मैंने सारी चीज़ें ऑलमोस्ट बता दी। अब देखिए mains में क्या होता है भैया, G S one, G S two और G S three, G S four. G S four तो एग्जैक्टली अलग है, एथिक्स है, उसमें हमारा पापा video देख डालिए, कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी हो जाएगी। जी एस थ्री में क्या है, ज़्यादातर इकोनॉमी प्लस इन्वायरमेंट और प्लस डिजास्टर मैनेजमेंट, इसके हमने ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना के नोट दिए हुए हैं, अभी से पढ़ डालो, कई सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जी एस टू में मोस्टली लक्ष्मीकांत घुसा हुआ है, लक्ष्मीकांत अगर आप पूरी बुक पढ़ोगे तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। प्लस current affair का अब हमारा एक आप लोग के लिए और अनाउंसमेंट है, एक डिटेल्ड मैगजीन भी आने वाली है। अगर सब कुछ अच्छे से रहा तो हम, हम एक ऐसी मैगजीन लॉन्च करेंगे इंडिया में किसी ने ना सोची है ना सोच पाएगा।
उसमें uppsc और सारे स्टेट pcs का कवर करेंगे। सिर्फ एक मैगजीन को पढ़ के आप uppsc स्टेट pcs की तैयारी कर लोगे, civil services exam पूरा कवर हो जाएगा। तो स्टडी फॉर civil services जो कॉन्सेप्ट हो, सही बात जो है फलाभूत होगा कि भैया ये फाइनली जो है वो स्टडी फॉर civil services होगा, वो, वो जो मैगजीन आएगी वो कर रहे हैं हम आपके लिए। तो करंट अफेयर हो गया, लक्ष्मीकांत आपने पढ़ ली, इसमें कई सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं। और स्कीम स्कीम वो सब तो करंट अफेयर का ही पार्ट है। जी एस वन में क्या आता है भैया, आर्ट एंड कल्चर आता है। तो क्लास इलेवन की फाइन आर्ट का जो है बुक हमारा पापा वीडियो देख डालो, साढ़े चार घंटे का है। बाकी तो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री आती है और वर्ल्ड हिस्ट्री का पापा वीडियो आने वाला है, टेंशन वाली बात नहीं है। Social security sorry social issues जो हैं वो सब आने, वो हमने दे रखे हैं। प्लस और जो एक आध पॉइंट बचे हैं ऑलमोस्ट हमने कवर कर रखे हैं, एक दो चीज़ें। प्लेलिस्ट आप देख लीजिएगा, काफ़ी कुछ कवर हो जाएगा। अट्ठाईस जून से हमारा पूरा ये चालू हो रहा है बैच, सौ दिन का क्रैश कोर्स है, आप इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा अगर आपके लिए फीजिबल हो। इसमें आपको सब कुछ मिलेगा, एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड फीस है और सब कुछ उतना दे देंगे कि आप pre आराम से क्लियर कर लोगे और प्लस mains का फोर्टी फिफ्टी परसेंट बेसिक आपका कवर हो जाएगा, क्योंकि हम समरी जो देंगे वो बहुत ही रिफाइन और अपडेटेड होंगी, वो आपको मिलेंगी तो आपका mains के कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। और अट्ठाईस जून से ही हमारी test series चालू हो रही है uppcs की, विद करंट अफेयर जो है वो फाइव थाउजेंड की है और विदाउट करंट अफेयर आपकी फोर थाउजेंड की है। ये वाला आप चाहें तो कर सकते हैं, eight five six four double eight zero five three zero ये एक नंबर है, और nine six nine six zero six six zero eight nine, ये दो नंबरों पे आप कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। ये देखिए दो नंबर जो दिए हुए हैं, ये दोनों नंबर हैं, ये वाले nine six nine six zero six six zero eight nine और eight five six four double eight zero five three zero. कोई और चीज़ हो तो बताइएगा जरूर। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद।